मैं हूँ आपका दोस्त बिट्टू and welcome to my channel booktuber बिट्टू दोस्तो एक कहवत है there is no friend as loyal as book हाँ दोस्तो क्योंकि जब कभी भी आप अकेले पढ़जाते हो आपके साथ कोई नहीं होता है तब आपके साथ होती हैं वो books वो knowledge जो आपने उन किताबों को पढ़के हासिल की है हाँ दोस्तो आज पूरे देश भर में lockdown चल रहा है और मेरा आपसे विनम्बर निवेदन है कि आप घरों पर रहे शुरक्षित रहें हाँ दोस्तो इस lockdown से प्रेशान नहीं होकर अपने time का utilization करें इन पांच e-books के साथ जो आपका दोस्त बिट्टू आपके लिए लेके आया है जिन e-books को आप घर बैठे अपने mobile में ही पढ़ सकते हैं और अपने knowledge को पढ़ा सकते हैं अपने व्यक्तितों को निखार सकते हैं हाँ दोस्तो इसी के साथ सुरुवात करते हैं आज की हमारी पहली बुक है The Power of Habit दोस्तो इस बुक में Charles Duhigg ने बताया है कि First we make habit and then habit make us हाँ दोस्तो इस बुक explores the science behind habit, creation and reformation हाँ दोस्तो कैसे हम अपनी छोटी छोटी आधतों को change करके अपनी life को transform कर सकते हैं और दोस्तो इसमें आपको मिलेंगे golden rule of habit change दोस्तो इस बुक को मैंने number one पे इसलिए रखा है क्योंकि जब आप अपनी habit बनाओगे तब ही तो मेरी recommend QE book पढ़ोगे और अपने आपको transform करोगे Now the second book is Wings of Fire An autobiography of Dr. A.P.J. Abdul Kalam Written by Dr. Kalam and Arundh Tiwari इसमें आपको पता चलेगा कैसे एक छोटी से गाउं का लड़का अपनी life में struggle करके भारत का top scientist बना और भारत का रश्टरपती बना हाँ दोस्तों उनकी life कितनी challenging रही होगी और कितने ऐसे incident रहे होंगे जिन से हम सीख ले सकते हैं और अपने life में implement कर सकते हैं हाँ दोस्तों मैं तो एक बात ही कहूँगा आपको ये book जिन्दगी जीने का तरीका सिखा देगी और आपको हमेशा motivate रखे लिए ओके दोस्तों now the third book is The Magic of Thinking Big written by David Squats दोस्तों हमारी thinking का हमारी life तर बहुत effect होता है हाँ अगर हम negative सोच रखेंगे तो हम हर वक्त demoralize feel करेंगे और अगर हम बड़ा सोचेंगे, positive सोचेंगे तो दोस्तों success हमारे कदमों में होगी ओके दोस्तों इस किताब में ओथर ने बहुत सारी tricks बताई है जिसमें हम अपनी way of thinking बदल सकते हैं और बदल सकते हैं अपना lifestyle ओके नाउ दा फोर्थ बुक इज How to win friends and influence people written by Dale कारनेगी दोस्तों किसी को influence करना एक कला है हाँ दोस्तों हम अपने daily routine में ऐसे बहुत सारी व्यक्तियों को जानते हैं जो अपनी बातें यह चुटकियों में मना लेते हैं लेकिन अब आप भी यह कला सीख सकते हैं by this book और यह book आपकी life change कर देगी हाँ दोस्तों इस book में आपको मिलेंगे ऐसे points like that don't criticize be a good listener जो आपको एक influencer बना देंगे अगर आप चाहते हैं अपने दोस्तों के दिलों को जीतना तो एक बार इस book को जरूर ट्राई करें now the fifth book is and the last one 365 Days with Self Disciplined by Martin Meadows दोस्तों, self discipline की एहमियत हम सब जानते हैं क्योंकि दोस्तों, अगर हम अपनी life में कुछ कर गुजरना चाहते हैं तो हमें self disciplined होना ही पड़ेगा because दोस्तों, self discipline is the ultimate key to success हाँ दोस्तों, इस book में हमें मिलेंगे 365 Life-Altering Thoughts on Self-Control Mental Resilience and Success ओके दोस्तों, मैं आसा करता हूँ आप इन books को जरूर पढ़ेंगे और अपनी life में implement करेंगे मुझे पूरा विश्वास है इसके बाद आपकी सोचने का नजरिया बदल जाएगा और success आपके कदमों को चूनेगे ओके दोस्तों, कैसा लगा ये वीडियो मुझे comment section में जूद बताईए और अपने दोस्तों के साथ share करना ना भूले ताकि वो भी पढ़ सके, आगे भढ़ सके और कुछ नया सीख सके ओके दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक खुश रहिए और अपनों को खुश रखिए हाँ, और दोस्तों, चैनल को subscribe करना ना भूले ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो ले के आऊं आप तक जरूर पहुंचे Thank you